आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार 2.02 करोर मद्दाता अपने मत अधिकार का उप्योग करेंगे जबकि यूपी के साथ गोवा की 40 विधानसवा सीट पर और उत्राखडी 70 सीटों पर भी वोटिंग शुरू हो गया है जिसको लेकर देश के पीम समेत कई दिगजों ने ट्वीट करके जनता से वोट की अपील की है वहीं आपको बता दे कि पहला ट्वीट यूपी गोवा और उत्राखंड के चनाओ पर पिये मोदी ने ट्वीट किया है उन्होंने लिखा उत्रप्रदेश विधान सबा चुनाओं के लिए दूसरे दौर के साथ ही आज उत्राखंड और गोवा की सभी विधान सबा सीटों के लिए वोटिंग है सभी मतदादाओं से मेरी विंती है कि वो लोक तंद्र के इस पावन उत्सों में भागिदार बने और मतदान का नया रिकॉर्ड बनाये याद रखे पहले मतदान फिर अनकोई काम वही दूसरा ट्वीट दूसरे चरण की वोटिंग के लिए सीएम योगी ने ट्वीट किया है उन्होंने लिका भाजपा की डबल इंजन सरकार में नर्धनों के अपने घर का सपना साकार हो रहा है सभी को घर के लक्ष को सिध करते हुए पिएम आवास योजना से जन्पत हातरस में 8,647 वंचितों को भाजपा सरकार में पका आवास उपलब्ध कराया हम अंतियोदय के पत पर सतक प्रियाशील है वही तीसरा ट्वीट R&D के जैन चौधरी ने दूसरे चरण के मत्दान के लिए ट्वीट किया है उन्होंने लिखा किया चुप प्यार, सोहार्द, भाई, चार, और विकास के लिए वोट करे वही चौथा ट्वीट दूसरे चरण की वोटिंग के लिए PSP रास्तिय अध्यक्ष का ट्वीट मायावती ने मत्दाताओं से मत्दान की अपील की दूसरे चरण की वोटिंग में आपका तहे दिल से स्वागत है PSP में सर्वसमाज काहित सुरक्षित है जानबाल की तरह अपने वोट की भी रंक्षा कीजिए वही पाचवा ट्वीट ग्रेहमंत्री अमिचाहने लिखा उत्रप्रदेश में दूसरे चरण के सभी मत्दाताओं विशेस कर युवाओं और मात्रशक्ती से अपील करता हूगी अधिक से अधिक संख्या में मत्दान करें आपका एक वोट प्रदेश का उजवाल वा सुरक्षित भाविश्य तै करेगा इसलिए आप स्वेंग भी मत्दान करें साथियान लोगों को भी मत्दान के लिए प्रेरित करें वही चटवा ट्वीटर उत्राघंड के सी अधामी ने किया लोगों से वोट की अपील करते हुए कहा कि पहले मत्दान फिर जलपाल तो आपने देखा कि सभी दिखगा जो कई बड़े मंत्री एलेक्शन को लेका ट्वीट की है उन्होंने खास अपील की है लोगों से कि मत्दान जरूर करें अपने मत का प्रयोग करें आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार